नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं kingcrof.com। बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है Rajasthan से, Rajasthan Staff Selection Board Jaipur से। यहाँ से जो वैकेंसी निकली है, टोटल पोस्ट है एक सौ पंचानवे। अगर मैं बात करूंगा पोस्ट की तो Ecg Technician की बम्पर वैकेंसी है, Recruitment Online Form 2020। तो इस फॉर्म को हम कैसे भरेंगे, इसके important dates, important links, last date, beginning date, fees कितनी लगेगी और फॉर्म को हम कैसे भरेंगे, स्टेप बाय स्टेप आइए समझने की कोशिश कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको kingcrof.com पर जाना पड़ेगा, जो कि आप यहां पर देख रहे होंगे। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली रीडायरेक्ट हो जाएंगे, आप यहां पर आ जाएंगे और सारी इन्फॉर्मेशन यहां पर ले सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें। इससे क्या होगा, मुझे तो मोटिवेशन मिलेगा और आपको नई नई जॉब से, टेक्निकल वीडियोस से आप अपडेट रहोगे तो नोटिफिकेशन मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इंपॉर्टेंट डेट्स, एप्लीकेशन स्टार्ट, आप फॉर्म भर सकते हो 6/8/2020 से, यानी कि आप फॉर्म ऑलरेडी भरने के टाइम पे चल रहे हो, फॉर्म भर सकते हैं। लास्ट डेट क्या है फॉर्म भरने का, तो 4/11/2020 है। उसके बाद एग्जामिनेशन फीस, एग्जामिनेशन फीस की जो लास्ट डेट है 4/11/2020 है, तब तक आप फॉर्म को भर सकते हैं और फीस जमा कर सकते हैं। एग्जामिनेशन डेट जो है वो अभी क्लियर नहीं है, जैसे ही क्लियर होगा मेरे Twitter अकाउंट पर आपको अपडेट कर दिया जाएगा, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, वहां पर आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन की फीस क्या है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों को चार सौ रुपये देना पड़ेगा, ओएनसी एनसीएल तीन सौ पचास रुपये देना पड़ेगा, एससी एसटी वालों को दो सौ पचास रुपये देना पड़ेगा। पैसे आप कैसे जमा कर सकते हैं, Online के माध्यम से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं। एज में जो लिमिटेशन है वो एक एक दो हज़ार इक्कीस के अकॉर्डिंग आपको काउंट होगा। मिनिमम एज आपकी 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम 40 साल, इसी के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। एज में कैटेगरी वाइज जो छूट मिलेगी वो आपको RSSB Rajasthan Staff Selection Board का जो रूल है उसके अकॉर्डिंग होगा। अब यहाँ पर वैकेंसी डिटेल में देख लेते हैं। टोटल वैकेंसी 150 पोस्ट है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे एरिया, Ecg का जो एरिया होता है टीएसपी एरिया होता है और नॉन टीएसपी एरिया होता है। तो अगर आप टीएसपी एरिया में अगर आप देखेंगे तो टोटल पोस्ट 18 है और नॉन टीएसपी एरिया में अगर आप देखेंगे तो टोटल पोस्ट 177 है, जिसमें भी आपका रिज्यूमे सेट होता है आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं पोस्ट का नाम क्या है, Ecg Technician, टोटल पोस्ट एक सौ पंचानवे। इसकी योग्यता क्या है, योग्यता अगर आप देखेंगे एलिजिबिलिटी तो विज्ञान और गणित के साथ ten plus two pass out होना चाहिए। Ecg Technician में 2 साल का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। Rajasthan पैरामेडिकल काउंसलिंग में आपकी पंजीकरण, यानी कि आप उसमें आपके पास सर्टिफिकेट होना होना चाहिए, उसमें आपका पंजीकरण ऑलरेडी होना चाहिए। राजस्थानी संस्कृत भाषा यानी कि लोकल भाषा जो संस्कृति होती है वहाँ का उसका ज्ञान होना चाहिए आपके पास। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा तो कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल, तो अगर आप जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वगैरह, उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो जो यहाँ पर टाइप अगर आप देख रहे होंगे तो नॉन टीएसपी और टीएसपी दोनों में अगर आप देखेंगे तो नॉन टीएसपी में जनरल में 69 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 17 है, ओबीसी के लिए 36 है, ईबीसी के लिए अगर आप देखेंगे तो 8 पोस्ट है, एससी एसटी के लिए क्रमशः 27 और 20 है, टोटल पोस्ट 177 है। अब अगर आप देखेंगे टीएसपी के लिए तो जनरल के लिए 10, ईडब्ल्यूएस के लिए 0, ओबीसी के लिए 0, ईबीसी के लिए 0, एससी के लिए 8, एसटी के लिए 0, टोटल पोस्ट 18। क्लियर है? अब नीचे आइए देख लेते हैं, interested candidate must be read notification before applying online form. कहने का मतलब फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आप नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट को जरूर पढ़ें। एडवर्टीजमेंट कहाँ से मिलेगा ये देख लेते हैं। तो मैं सबसे पहले बता दूं, सारी इन्फॉर्मेशन, जितनी भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं उसका जो मैं क्रेडिट देता हूं वो R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in है। यहीं से मैंने सारी इन्फॉर्मेशन निकाली, इसी वेबसाइट से, इसका मालिक भी यही है। और अब आइए आगे बढ़ते हैं, फॉर्म को हम कैसे भरेंगे, इसका notification, official website, login, registration, इन सभी चीज़ों पे। तो पहली चीज़ कि मैं डायरेक्ट यहाँ पर जो मैंने लिंक दे रखा है, आप इससे भी फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ ढेर सारा देख रहे होंगे क्लिक here पे, और दूसरा वेबसाइट के माध्यम से जो कि मैंने यहाँ पर दिया है। तो वेबसाइट के माध्यम से जिसको भरना है वो यहाँ पर देखिए क्लिक कर दे और वेबसाइट पे चलाए। जैसे ही वेबसाइट पे आएगा, यहाँ पर एक प्रचार आ रहा है, इसको आप बंद कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए आपको नीचे दिया हुआ है recruitment advertisement, result, new notification, admit card और न्यू न्यूज। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर न्यू नोटिफिकेशन, न्यू नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो टॉप पर ही देखिए पैरामेडिकल Recruitment 2020 ECG टेक का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, डाउनलोड करके देखिए यहाँ पर क्लिक कीजिए तो इसका जो नोटिफिकेशन, शॉर्ट नोटिफिकेशन है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। ओके, अब मैं इसको बंद कर देता हूँ। उसके बाद आइए देख लेते हैं, थोड़ा बैक चलते हैं इसी वेबसाइट पर। वेबसाइट पर चलने से पहले मैं आपको और दिखा देता हूं। अब रिक्वायरमेंट एडवर्टीजमेंट, आइए एडवर्टीजमेंट देख लेते हैं। इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। एडवर्टीजमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, सबसे टॉप पे सेकंड नंबर पर सिक्स एट दो हज़ार उन्नीस के अकॉर्डिंग पैरामेडिकल का ईसीजी जो लिखा हुआ है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नया टैब है, यहाँ पर सारी चीजें आपको मिल जाएगी। टोटल पोस्ट एक सौ पंचानवे है, बिगिनिंग डेट कब है, लास्ट डेट कब है, सारी चीजें यहाँ पर दिया हुआ है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसका पीडीएफ फाइल, जो एडवर्टीजमेंट का जो पीडीएफ फाइल है, यहाँ पर कुछ ऐसे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड हो जाएगा आपके मोबाइल में, आपके लैपटॉप में, आपके डेस्कटॉप में, जहाँ पर भी आपको डाउनलोड करके रखना है आप रख सकते हैं और फ्यूचर में आप पढ़ सकते हैं। तो ये थोड़ा सा डाउनलोड हो जाए तो फिर हम इसके बारे में रीड करते हैं। यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब आइए इसको, इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं, इसको ओपन करते हैं। तो ये रहा नोटिफिकेशन, इसका एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट की बात अगर आप करेंगे तो पद का नाम है Ecg Technician, ठीक है, 177 और 18 पोस्ट है। टोटल पोस्ट मिला लेंगे तो एक सौ पंचानवे पोस्ट है। विशेष नोट पढ़ लीजिए, आवेदन की प्रक्रिया कैसे हो, कैसे आप आवेदन कर सकते हैं, वो सारी चीजें यहाँ पर पढ़ लीजिए। देन इसको आप नीचे स्क्रॉल करिए। आवेदन शुल्क, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आवेदन शुल्क कैसे लगने वाला है, किस हिसाब से कितने रुपए लगने वाला ऑलरेडी मैंने बता दिया है। तो 350, 250 जो भी कैटेगरी वाइज लगेगा आप यहाँ पर अच्छे से रीड कर लीजिए। रिक्त पदों में जो आरक्षण निम्न प्रकार से हैं, तो जो आरक्षण वगैरह मिलेगा वो सारी चीजें यहाँ पर आप अच्छे से पढ़ लीजिए। अनुसूचित क्षेत्र में अभ्यर्थियों के लिए विशेष निर्देश, तो जो ये निर्देश है आप इसको भी अच्छे से पढ़ लीजिए। उसके बाद पांचवें नंबर पर अगर आप देख रहे होंगे तो वेतनमान, जो वेतन होगा Ecg Technician पद के लिए सातवें वेतन आयोग के अनुसार वेतन आपका निर्धारित किया जाएगा। तो ये आप इंपॉर्टेंट चीज है। पात्रता एवं शैक्षिक योग्यता मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। अन्य योग्यताएं, जो अन्य आपके पास योग्यताएं हैं वो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता किस हिसाब से आपकी क्या होनी चाहिए, उसमें जो टर्म एंड कंडीशंस हैं वो आप रीड कर लीजिए। आयु क्या होनी चाहिए, 1 जनवरी 2021 से 18 और 40 जो मैंने आपको बताया था स्पष्टीकरण वगैरह, वो सारी चीजें यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद इसको स्क्रॉल करते चलिए, कोई इंपॉर्टेंट चीज ना छूटने पाए इसलिए आप इसको प्लीज पूरा का पूरा पढ़ लें, देन आप आवेदन करें, फॉर्म को भरें। पेंशन वगैरह क्या है, विवाहित आप शादीशुदा हो या नहीं हो, आवेदन जमा करने का जो पत्र है वो कैसे, मतलब Online आवेदन पत्र भरने की जो अवधि है वो सारी चीज़ें आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। चयन का आधार कैसे होगा, वो अनुभव के आधार पर बोनस अंक आपको कैसे मिलेगा, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसका जो बोनस अंक मिलेगा कैसे मिलेगा, वो सारी चीज़ों को भी आप ऊपर आप रीड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए अनुभव प्रमाण पत्र, उसके बारे में जो विशेष निर्देश दिए गए हैं आप इसको पूरा पढ़ लो। ये काफ़ी लंबा नोटिफिकेशन है तो इस नोटिफिकेशन को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं। तो मुझे बेसिकली ये नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है, Board की जो वेबसाइट वगैरह है। अब मैं इसको बंद कर देता हूँ। अब आइए बात कर लेते हैं इस फॉर्म को हम कैसे भरेंगे। तो मैंने आपको क्या बता दिया, ऑफिशियल वेबसाइट बता दिया, शॉर्ट नोटिफिकेशन बता दिया और ये लॉन्ग एडवर्टीजमेंट बता दिया। अब आपको क्या करना है, आवेदन करना है। तो कैसे करेंगे आवेदन, उसके लिए आइए चलते हैं मैं फिर से कि आप वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर फिर से क्लिक कर दीजिए।
जैसे ही आप नए वेब नए वेबसाइट पे, नए वेबसाइट इन द सेंस की वेबसाइट पर आप पहुँच जाएँगे तो आपको राइट हैंड साइड पर, राइट हैंड साइड पे लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। इस लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसे आप बंद कर दीजिए एडवर्टीजमेंट को। और यहाँ पर देखिए जो नया नोटिफिकेशन दिया हुआ है स्टेनोग्राफर का दिया हुआ, तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। बट स्टेनोग्राफर का स्टेनोग्राफर का दिया हुआ है बट ईसीजी वाला नहीं दिया हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ऊपर ही एक लॉगिन का और ऑप्शन है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फॉर्म कहाँ से भरना है पूरा निर्देश यहाँ से आ जाएगा। अब लॉगिन करने के लिए देखिए आपके पास यूजर नेम पासवर्ड होना चाहिए। अगर आपने पहले से कभी किसी फॉर्म के लिए यहाँ पर अप्लाई किया है तो वो यूजर नेम पासवर्ड से डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं और फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं तो रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे, रजिस्ट्रेशन के ऊपर आइए क्लिक कर देते हैं। रजिस्ट्रेशन के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको तीन चार ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर एक गूगल का ऑप्शन दिया हुआ है, Facebook का दिया हुआ है, जन आधार का दिया हुआ है और भी ऑप्शन दिए हुए हैं आपको जिससे लॉगिन करना है। अब मैं पूरी चीज़ नहीं बताऊंगा और आगे नहीं बढ़ूंगा, रीज़न मुझे फॉर्म को नहीं भरना है। इनकेस अगर आपको फॉर्म भरना है तो मुझे कमेंट करेंगे, तो अगर कमेंट में ढेर सारे कमेंट्स आते हैं तो लॉगिन करके कैसे इसे लॉगिन करना है और कैसे फॉर्म को भरना है तो स्टेप बाय स्टेप बता देंगे। बट अगर आप भरेंगे तो यहाँ से भी भर सकते हैं। आपके पास गूगल या Facebook का अकाउंट होना चाहिए। अगर आप इस Facebook पे क्लिक करेंगे, इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो आप रीडायरेक्ट हो जाओगे अपने Facebook अकाउंट पे। वहां अपने Facebook अकाउंट का यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे तो यहाँ पर पोर्टल पर लागू हो जाएंगे, पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। या फिर गूगल पे, जीमेल पे आपकी अकाउंट होना चाहिए, तो जैसे ही जीमेल वाला अगर आप यूजर नेम पासवर्ड यहाँ पर डालोगे क्लिक करके तो आपका सारा इंफॉर्मेशन Rajasthan के पास चला चला जाएगा। तो लोकल इंफॉर्मेशन जो आपकी वो फुलफिल नहीं करना पड़ेगा आपको। कुल मिला के जिस फॉर्म के लिए भर रहे हैं वो सारी इंफॉर्मेशन आपको देनी पड़ेगी, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। फिर आपको यूजर नेम पासवर्ड मिलेगा, आप लॉगिन बटन को क्लिक करिए, लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद सारा फॉर्म सबमिट करिए, पेमेंट कीजिए। पेमेंट करने के बाद रिसिप्ट डाउनलोड कर लीजिए। ये सारी प्रक्रिया में अगर आपको कोई दिक्कत होती है प्लीज वीडियो के नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अब मैं इसको बंद कर देता हूं। अब आइए यहाँ पर देख लेते हैं इस वेबसाइट के माध्यम से मैंने आपको क्या बताया। ऑफिशियल वेबसाइट बता दिया, नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करेंगे, एडवर्टीजमेंट जिसे कहते हैं, लॉगिन कैसे होगा और रजिस्ट्रेशन, ये सारी चीजें मैंने ऑलरेडी यहाँ पर डायरेक्ट लिंक के माध्यम से दे दिया है। अब आपको क्या करना है, केवल ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, नोटिफिकेशन डायरेक्ट डाउनलोड करना है तो यहाँ पर कर सकते हैं। मेन लॉगिन ऑप्शन ये है, लॉगिन का ऑप्शन ये है और रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन ये है। किसी भी चीज़ के ऊपर देखिए मैं सब पे क्लिक कर देता हूँ और वन बाय वन जितनी भी चीज़ें मैंने आपको दिखाई आप डायरेक्ट रिडायरेक्ट हो जाएंगे। जैसे ये रहा वेबसाइट, ये रहा नोटिफिकेशन, आपको कुछ भी ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आएंगे तो लॉगिन का ऑप्शन आ गया, यहाँ पर आएंगे तो मेन लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर आएंगे तो रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। तीनों चारों चीज़ें हैं यहाँ पर अवेलेबल, आप कैसे भी कर सकते हैं वेबसाइट के माध्यम से या फिर डायरेक्ट। अब देखिए, इच्छुक उम्मीदवार Online आवेदन करने से पूर्व अधिसूचना जरूर पढ़ें, मतलब नोटिफिकेशन जरूर पढ़ें। इसके अलावा नहीं समझ में आता तो info@kingcrof.com पर आप मेल कर सकते हैं, मुझे ट्वीट कर सकते हैं, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, मुझसे क्वेरी कर सकते हैं, मेरे टेलीग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और फॉर्म को फ्री ऑफ कॉस्ट भरवा सकते हैं। इससे किसी भी साइबर कैफे में जाने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम अमित कुमार सिंह है। अधिक जानकारी के लिए आप अबाउट चेक कर सकते हैं। तो I think ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक के बटन को प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नई जॉब के साथ, किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye and good night.